Hello Dosto, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम Bolero pickup पर काम करने वाले हैं। गाड़ी का काम insurance claim में होने वाला है, जिसमें हम गाड़ी का front bumper, right headlight, front grille, face, right mudguard और कुछ छोटी मोटी एक्सेसरीज को रिप्लेस करेंगे। इसके अलावा हम गाड़ी के बोनेट, राइट डोर के आगे का काउल पीस और डैशबोर्ड फ्रेम को रिपेयर करेंगे। गाड़ी पर काम की शुरुआत करते हुए हमने फिटिंग्स खोलना शुरू कर दिया है। दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। और अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक भी कीजिएगा। गाड़ी के सभी डैमेज पार्ट्स को निकालने के बाद हम सबसे पहले काउल पीस का डेंट रिपेयर करेंगे। एक्सीडेंट की वजह से गाड़ी का काउल पैनल पीछे की तरफ बेंड हो गया है, जिसकी वजह से डोर भी लॉक हो गया है। डेंट रिपेयर करने के लिए हम गाड़ी की चेचिस के साथ बॉडी जैक लगाकर पैनल को आगे की तरफ खींचेंगे, जिससे पैनल का डेंट निकल जाएगा और डोर भी खुल जाएगा। काउल पैनल और डैशबोर्ड फ्रेम का मेजर डेंट हमने बॉडी जैक का इस्तेमाल करके निकाल दिया है और अब हम ब्रास फाइल का यूज़ करके माइनर डेंट्स को भी रिपेयर कर रहे हैं। काउल पैनल की डेंटिंग कंप्लीट होने के बाद पैनल बाहर की तरफ फूल गया है, जिसे ठीक करने के लिए हम पहले तो पैनल को गैस टॉर्च के ज़रिए गर्म करेंगे और फिर उस पर हथौड़ी से चोट मारकर उसका शेप ठीक करेंगे। इसके बाद गीले कपड़े से उसे ठंडा कर देंगे। ऐसा करने से पैनल की फुलावट ख़त्म हो जाएगी और पैनल अपने ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। काउल पैनल का डेंट हमने रिपेयर कर लिया है और अभी हम डैशबोर्ड फ्रेम में जो हल्के हल्के डेंट थे उनको भी रिपेयर कर रहे हैं और इसके बाद हमारा डेंट वर्क कंप्लीट हो जाएगा। डेंट वर्क कंप्लीट हो जाने के बाद में अब हम उस जगह 80 ग्रेड के सैंडिंग ब्लेड से कॉल पीस और डैशबोर्ड फ्रेम का सरफेस रफ कर रहे हैं।
गाड़ी के जिन पार्ट्स को हम रिप्लेस करने वाले थे वो सभी पार्ट्स हमारे पास आ गए हैं और अब हम उन सभी पार्ट्स को गाड़ी पर फिट करना शुरू करेंगे। गाड़ी के बोनेट पर एक छोटा सा डेंट था, उसे हमने ठीक कर दिया है और अब हम बोनेट को भी गाड़ी पर फिट करेंगे। बोनेट को फिट करने के बाद अब हम गाड़ी की फ्रंट ग्रिल और दोनों हेडलाइट को लगाकर उनकी फिटिंग चेक कर रहे हैं। फिटिंग चेक हो जाने के बाद में हम हेडलाइट और ग्रिल को निकाल लेंगे और गाड़ी का पेंट प्रोसेस शुरू करेंगे। जिन बॉडी पार्ट्स का हमने डेंट रिपेयर किया था उनको हमने 80 ग्रेड के सैंड पेपर से थोड़ा रफ कर लिया है और अब हम उन पर बॉडी फिलर भर रहे हैं। बॉडी फिलर भरने के बाद उसकी भी सैंड पेपर से घिसाई करके बॉडी फिलर का सरफेस स्मूथ करेंगे। बॉडी फिलर को स्मूथ करने के बाद में अब हम उस पर पुट्टी भरने का काम करेंगे। साथ में हम नए पार्ट्स पर ट्रांसपोर्ट के दौरान जो छोटे मोटे स्क्रैच और डेंट लग जाते हैं उन पर भी पुट्टी लगाएंगे। सभी बॉडी पार्ट्स पर पुट्टी लग जाने के बाद में अब हम उनको 400 ग्रेड के वाटर सैंड पेपर से स्मूथ करेंगे। गाड़ी को हमने अच्छे से कवरिंग कर लिया है और अब गाड़ी पेंट करने के लिए तैयार है। गाड़ी का पेंट डायमंड वाइट है, ये एक सॉलिड पेंट है और इस पर क्लियर कोट करने की ज़रूरत नहीं होती है। पेंट के ही दो कोट करने पर बहुत अच्छी फिनिशिंग मिल जाती है।
गाड़ी पर हमारा पेंट वर्क कंप्लीट हो चुका है और अब हम बॉडी पार्ट्स की फिटिंग का काम कर रहे हैं। फिटिंग का काम कंप्लीट होने के बाद तकरीबन हफ्ते भर बाद में गाड़ी की रबिंग पॉलिश करेंगे। रबिंग पॉलिश करने के बाद न्यू पेंट एकदम एग्जैक्ट पहले वाले पेंट के जैसा हो जाएगा। फाइनली इसी के साथ हमारा Bolero pickup का काम कंप्लीट हो गया है। इस गाड़ी पर Dent paint का टोटल खर्च सोलह हज़ार रुपये हुआ और इसके जो भी पार्ट्स रिप्लेस किए गए हैं उनका खर्च अलग है। दोस्तों, आज का हमारा काम और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।